सब्सक्राइब कीजिए फोन एडवाइजरी चैनल को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट टेकनलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए वैलकम टू फोन एडवाइजरी मैं हूं मनोज महरा पेश है मेरा न्यू वीडियो अश्कार दोस्तो मैंने चैनल के ट्रेलर में आपसे वादा क्या था हफ्ते में एक वीडियो नॉन टेकनिकल होगा रोचक विश्यो पर होगा तो आज हम पेश है हमारे नॉन टेकनिकल वीडियो के साथ दोस्तों आज इस वेडियो का टॉपिक है पदमावती कॉंट्रवर्सी किस परकार पदमावती फिल्म बरबार्थी की कगार पे पहुची है आज मैं आपको वो तीन गलतियां बताने वाला हूँ जिसके कारण पदमावती फिल्म की ये हालत हुई है पदमावती फिल्म की मुश्किले बढ़ती ही जा रही है फिल्म की रिलिज डेट एक दिसमबह से टल गई है और नई डेट के बारे में अभी कुछ पता नहीं है साथ ही फिल्म को चार राज्यों में बेन किया गया है मद्य परदेश, राजस्थान, उस्तर परदेश और गुजरात में फिल्म बेन हो गई है सवाल यह है कि आखिर क्यों बरबादी की इस कागार पर पहुची पदमावती फिल्म कौन है इसकी बरबादी अक कारण तो दोस्तो आज मैं आपको वो तीन गलतियां बताने वाला हूँ जो फिल्म के मेकर्स नहीं की है जिसके चलते आज फिल्म बरबादी की कागार पर खड़ी है तो दोस्तो पहली जो गलती है वो फिल्म के डारेक्टर, प्रोडूसर, राइटर संजय लिला भनसाली की है फिल्म की रिलीज से पहले राजपुत संगटन को भरोसे में नहीं लिया गया फिल्म की मेकिंग के दोरान ही राजपूत समाज इस फिल्म का विरोत कर रहा था उसी समय संजय लिला भनसाली को राजपूत समाज के प्रमुक और उनके संगटन के प्रमुक को भरोसे में लेना चाहिए था उनसे बाक्चित करनी चाहिए थी और आपस में सामान जस्य बिठा कर उनके विरोध को शांत करना चाहिए था अगर उत समय वो बाक्चित करके फिल्म की रिलिश से पहले ही विवात खत्म कर देते तो आज इस फिल्म के प्रती इतना बड़ा विरोध कभी नहीं होता पूरे देश में इस फिल्म का विरोध हो रहा है संजय लीला भनसाली ने इस विरोध के बारे में कभी उनसे फिल्म की रिलिश से पहले बातचित नहीं की उनकी बातों को नहीं समझा उन लोग को भरोसे में नहीं लिया अगर वो ऐसा करते तो आज फिल्म की ये हालत नहीं होती दोस्तों जो दूसरी गलती है वो फिल्म की मेनेजमेंट टीम नहीं की है किसी भी फिल्म को परदरशित करने से पहले सेंसर बोड से सर्टिविकिट लेना होता है फिल्म का टेलर रिलिच कर दिया गया लेकिन टेलर ओफ फिल्म सेंसर बोड को नहीं दिखाई गई जब विवाद बढ़ा तो जल्द बाजी में फिल्म को सेंसर बोड भेजा गया लेकिन फॉर्म में ही गलती कर दी वहाँ एक form apply करना होता है उसमें कही न कही कुछ कमी रह गई जिसके चलते sensor board ने film को वापस भेज दिया एसी इस्तिती में दोस्तों दोबारा आविदन करने में और film को sensor board से पास होने में एक से दो मेने का समय लगेगा जिसके कारण film और ज़्यादा डिले होगी दोस्तों तिसरी गलती है फिल्म के सौंग घूमर को गलत समय पर रिलीज करना फिल्म का ट्रेलर एकदम बेलेंस साथ फिल्म में अलाउद्दिन खिलजी का एक भी डायलोग नहीं था ना ही पदमावती और अलाउद्दिन खिल्जी को एक फ्रेम में एक सीन में आमने सामने दिखाया गया लेकिन ट्रेलर में कुछ एसा नहीं था जिसके कारण कोई मुद्दा मिले उसका विरोध हो रहा था लेकिन किसी भी चीज को पॉइंट आउट टेलर में नहीं किया गया लेकिन घूमर सौंग ने दोस्तो आग में घी का कान किया इस सौंग में पदमावती की ड्रेस पर विवाद हुआ पदमावती के डांस पर भी राजपुच समाज को आपत्ती है साथ ही पदमावती ने घूंगट नहीं किया इस बात का विरोध भी राजपुच समाज कर रहे है दोस्तो फिल्म के रिलिज से पहले इस सौंग को अगर रिलिज नहीं किया जाता तो आज शायद इतना बड़ा विवाद नहीं होता तो ये वो तीन गलतिया है जो फिल्म की मेकिंग टीम के दुआरा की गई है जिसके कारण आज ये फिल्म बरबाद हो रही है तो दोस्तो इस कॉंट्रवर्सी समबंदित कोई भी प्रशन आपके मन में हो तो कमेंट सेक्शन में लिखे मैं उनके जवाब जरूर दूँगा वीडियो को लाइक करें दोस्तों में शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले जय हिंद जय भारत